Hello everyone, my name is Rahul. ICICI bank hire कर रही है relationship manager पोस्ट के लिए और ये जो आपका हायरिंग चल रही है आपका डायरेक्ट हायरिंग होगा। इसमें आपको कोई कोर्स का फी नहीं देना पड़ता, इसमें आपको कोई भी पैसा नहीं लगते और इसमें जो आप सेलेक्ट हो गए वो आप डायरेक्ट icicibank के पेरोल पे सेलेक्ट हो गए। एंड ये हायरिंग आपका अक्रॉस इंडिया हो रहा है, पैन इंडिया लोकेशन के लिए ये हायरिंग हो रहा है। तो relationship manager पोस्ट के लिए आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या क्या है, कौन इसे अप्लाई कर सकता है, कौन कौन एलिजिबल है और इसको अप्लाई करने के बाद आपका JOB ROLE क्या रहेगा, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या रहेगी एंड आपका सैलरी कितना रहेगा और आपका जो लोकेशन होगा, जॉब लोकेशन वो कहाँ दिया जाएगा, उस सब चीज़ों को हम लोग इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो relationship manager काफी पॉपुलर पोस्ट है। आप किसी भी बैंक में अप्लाई करोगे, किसी भी बैंक में जो हायरिंग होती है उसमें एक relationship manager होता ही है। तो इसका JOB ROLE क्या होता है मैं आपको आगे बताऊंगा। मेनली जो relationship manager को हायर किया जाता है वो बैंक के जो हाई इंडिविजुअल कस्टमर होते हैं, जो हाई नेटवर्थ इनकम वाले कस्टमर होते हैं, उनके अकाउंट को मेंटेन करने के लिए, उनसे रिलेशनशिप बना के रखने के लिए इनको हायर किया जाता है। इसके अलावा ये ब्रांच में कुछ ऑपरेशंस के काम भी करते हैं, साथ ही साथ ये नए कस्टमर को एक्वायर भी करते हैं और अपने एग्जिस्टिंग कस्टमर और नए कस्टमर को बैंकिंग के प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज को सेल करते हैं। सारी JOB ROLE और सारी चीजें मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। पहले इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करते हैं कि कौन कौन इसे अप्लाई कर सकता है और कौन कौन एलिजिबल है। तो अगर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीटेड है तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हो, आप इसे अप्लाई कर सकते हो। और ग्रेजुएशन आपने किसी भी स्ट्रीम से किया है फिर भी आप एलिजिबल हो, लेकिन आपका ग्रेजुएशन में 55% होना चाहिए, 50 या 55% आपका होना चाहिए, तभी आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होते हो। ग्रेजुएशन इसका मिनिमम रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन होता है। इसके अलावा अगर आपने मास्टर्स किया है, अगर आपने एमबीए किया है, अगर आपने एमबीए विद फाइनेंस किया है तो फिर ज्यादा आपको प्रीफर्ड किया जाता है। मतलब मास्टर्स डिग्री या फिर एमबीए फाइनेंस, ये सारी डिग्री को ज्यादा प्रीफर किया जाता है, उनको पहले सेलेक्ट किया जाता है। लेकिन इसका मिनिमम रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन होता है, तो अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तो भी आप इसे अप्लाई कर सकते हो। अब बात करते हैं कि फ्रेशर इसे अप्लाई कर सकते हैं या नहीं, या फिर सिर्फ एक्सपीरियंस वाले को ही लिया जाता है। तो इस पोस्ट के लिए फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जो आपको ज्यादा प्रेफर किया जाता है वो आपका एक्सपीरियंस वाले को प्रेफर किया जाता है। अगर आपका एमबीए किया हुआ है, एमबीए इन फाइनेंस किया हुआ है, तो अगर आप फ्रेशर हो फिर भी आप इसे अप्लाई कर सकते हो, आपका कोई वर्क एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं होता है। लेकिन अगर आपका सिर्फ ग्रेजुएशन किया हुआ है तो फिर आपका वर्क एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड होता है। और अगर आपका वर्क एक्सपीरियंस किसी सेल्स फील्ड में है या फिर रिलेशनशिप मैनेजमेंट फील्ड में है तो फिर आपको ज्यादा प्रेफर किया जाता है। तो अगर आपने एमबीए किया है, आपने मास्टर्स डिग्री किया है, आपने एमबीए विद फाइनेंस किया है, लेकिन आपका कोई वर्क एक्सपीरियंस नहीं है, आप एमबीए विद फ्रेशर हो फिर भी आपको ले लिया जाएगा इस पोस्ट के लिए। लेकिन अगर आपका सिर्फ ग्रेजुएशन किया हुआ है तो फिर आपका वर्क एक्सपीरियंस ये लोग प्रीफर करते हैं। अगर आपका एक साल का भी है, किसी सेल्स या मार्केटिंग फील्ड में है तो फिर आपको ले लिया जाएगा। और अगर आप ग्रेजुएशन किए हो लेकिन आप फ्रेशर हो, आपको कोई वर्क एक्सपीरियंस ही नहीं है, तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर दीजिए, आप इंटरव्यू दीजिए। कभी कभी आपको न्यू RELATIONSHIP MANAGER के पोस्ट के लिए आपको सिलेक्ट कर लिया जाता है, जो कि आप सिलेक्ट हो गए सीनियर ऑफिसर में या फिर सेल्स ऑफिसर के रूप में आप सिलेक्ट हो गए। और अगर आपका बैंकिंग में एक्सपीरियंस है या फिर आपका बीएफएसआई सेक्टर में एक्सपीरियंस है, banking, financial services and insurance में आपका एक्सपीरियंस है, तो फिर आपको ज्यादा प्रीफर किया जाता है। एप्लीकेशन प्रोसेस की अगर बात करें तो इसका जो एप्लीकेशन का प्रोसेस होता है, पहले आपको फॉर्म फिलअप करना पड़ता है। इसके करियर के वेबसाइट पे जाके आपको फॉर्म फिलअप करना पड़ता है, खुद को रजिस्टर करना पड़ता है। फॉर्म फिलअप के टाइम पे आपको सारे रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स भी आपको अपलोड करने पड़ते हैं। एंड उसके बाद जब आपका प्रोफाइल शॉर्टलिस्टेड होता है तो फिर आपको ये लोग इंटरव्यू के लिए आपको मेल भेजते हैं। और ये इंटरव्यू आपका ऑनलाइन भी हो सकता है या फिर आपका ऑफलाइन भी हो सकता है। और ये अगर आपका ऑनलाइन इंटरव्यू होता है तो आप इसे मोबाइल फोन, लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप किसी से भी दे सकते हो, अपने घर पे बैठ के भी दे सकते हो। एंड इंटरव्यू में क्या क्या क्वेश्चन आते हैं तो उसके लिए मेरा आप इंटरव्यू क्वेश्चन आंसर वाला वीडियो चेकआउट कर सकते हो। तो इंटरव्यू कंप्लीट होने के बाद आपका ऑफर स्टेज आता है, आपको फिर ऑफर लेटर प्रोवाइड किया जाता है, वो भी आपको ईमेल पे प्रोवाइड किया जाता है।
इंटरव्यू होने के बाद आपको 15 से 20 दिन में आपको ऑफर लेटर जनरली आपको प्रोवाइड कर दिया जाता है। एंड ऑफर लेटर मिलने के बाद आपको ऑफर लेटर को साइन करके इसके करियर के पोर्टल पे आपको अपलोड करना पड़ता है। एंड उसके बाद आपका इंडक्शन प्रोसेस स्टार्ट होता है। इंडक्शन प्रोसेस के ऊपर मेरा ऑलरेडी वीडियो अपलोडेड है, आप मेरे चैनल पर जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं RELATIONSHIP MANAGER का JOB ROLE क्या होता है, वो एक्चुअल में ब्रांच में क्या काम करता है। तो RELATIONSHIP MANAGER का जो पोस्ट होता है वो आपका सेल्स ऑफिसर या फिर सीनियर ऑफिसर से एक लेवल ऊपर का पोस्ट होता है। और RELATIONSHIP MANAGER आप असिस्टेंट मैनेजर के ग्रेड पे भी बन सकते हो, आप डेप्यूटी मैनेजर के ग्रेड पे भी आप RELATIONSHIP MANAGER बन जाते हो, क्योंकि बैंक में जो मेनली काम होता है वो आपका सेल्स एंड रिलेशनशिप मैनेजमेंट का ही होता है। तो इसमें जो आपका JOB ROLE रहेगा उसमें आपके जो हाई नेटवर्क कस्टमर होते हैं या फिर जो आपके क्लाइंट्स होते हैं उनके साथ आपको रिलेशनशिप मेंटेन करके रखना पड़ेगा। हाई नेटवर्क जो भी आपके क्लाइंट्स होते हैं उनको रिक्वायरमेंट्स हो सकती है प्रोडक्ट्स की, सर्विसेज की, वो सारी चीजें को आपको सेल्स करना पड़ेगा उनको। और आपके जो एफ्लुएंट क्लाइंट होते हैं वो लोग क्या होता है कि वो लोग ब्रांच नहीं आते, वो लोग ब्रांच विजिट नहीं करते, तो ऐसे में आपको उनको सर्विस देने के लिए आपको उनके लोकेशन पर भी जाना पड़ता है, क्योंकि वो लोग बिजी रहते हैं, वो लोग ब्रांच नहीं आते, वो लोग ब्रांच विजिट नहीं करते। तो ऐसे में आपको उनका पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट बना दिया जाता है और उनकी जो भी क्वेरीज होती है उनको आप हैंडल करते हो। तो हो सकता है कि कुछ कस्टमर्स के नाम आपको मैप कर दिए जाएंगे, कुछ क्लाइंट्स आपको मैप कर दिए जाएंगे और आप उनके पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट रहोगे, उनको कोई भी क्वेरीज होगी, कोई भी उनको रिक्वायरमेंट होगी, उनको आप डील करोगे, उसको आप हैंडल करोगे और साथ ही साथ उनके रिलेशनशिप को और ज्यादा डिपेंड करोगे और आपको उनको सेल्स करना पड़ेगा आपके सारे बैंकिंग के प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज को। आपको इसमें 360 डिग्री अप्रोच में आपको सेल्स करना पड़ेगा, मतलब कि कोई एक प्रोडक्ट या सर्विस नहीं, आपको सारे मल्टीपल जो भी बैंकिंग के प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज होते हैं उन सभी में आपको डील करना पड़ेगा, उन सारी चीजों को आपको सेल करना पड़ेगा। और आप एग्जिस्टिंग कस्टमर्स के साथ रिलेशनशिप मेंटेन तो करोगे ही, उनके साथ ही साथ आपको नए कस्टमर को भी एक्वायर करना पड़ता है। न्यू कस्टमर एक्विजिशन का भी आपका काम रहता है। नए कस्टमर को बनाना, उनको सेल करना, उनको सर्विस देना, उनके साथ रिलेशनशिप बनाना, ये भी आपका JOB ROLE रहेगा। और आपके जो क्लाइंट है उनके लिए करंट अकाउंट खुलवाना, सेविंग्स अकाउंट करवाना, एफडी करवाना, लोन करवाना, इंश्योरेंस सेल करना, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना, एसआईपी करवाना, ये सारे आपके जॉब रोल्स रहेंगे। और करंट अकाउंट या सेविंग्स अकाउंट को सिर्फ ओपन करना ही नहीं, उनमें आपको फंड भी डलवाना होगा, मतलब जो भी आपके अकाउंट ओपन होंगे उनमें आपको बैलेंस भी मेंटेन करवा के रखना पड़ेगा। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आपको RELATIONSHIP MANAGER बना दिया जाता है एज अ कासा डिपार्टमेंट या फिर लोन डिपार्टमेंट। तो ऐसा भी होता है कि आपको किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट का आपको RELATIONSHIP MANAGER बना दिया जाता है, आप वही प्रोडक्ट एंड सर्विसेज को सेल करते हो, लेकिन उसके अलावा भी आपको सारे प्रोडक्ट को ही सेल करने पड़ते हैं। आप जिस प्रोडक्ट के लिए आप RELATIONSHIP MANAGER हो वो तो आपका सेल करोगे ही, वो आपका प्राइमरी टारगेट होगा, लेकिन उसके अलावा आपके सारे बैंकिंग प्रोडक्ट्स को भी आपको सेल करना पड़ता है। एंड RELATIONSHIP MANAGER एक अच्छा पोस्ट है, तो इसमें आपका जो वॉक इन कस्टमर होते हैं, जो ब्रांच में कस्टमर विजिट करते हैं, आप उनको भी हेल्प करते हैं, उनको भी सेल्स करते हो। जैसे कि आपका ब्रांच में कुछ ऑपरेशंस के वर्क, जैसे कि आपका चेक ड्राफ्ट करवाना, आरटीजीएस करवाना या फिर एनईएफटी करवाना, ये सारे काम भी आप करते हो, लेकिन आपका जो मेन काम होता है, जो मेन फोकस होता है, वो आपका कस्टमर से रिलेशनशिप बनाना और आपको सेल्स करना ही आपका मेन काम होता है। तो अब बात करते हैं इसके जॉब टाइमिंग की, आपका जॉब का क्या टाइमिंग होता है। तो relationship manager retail banking group में आपका जो जॉब का टाइमिंग रहेगा वो आपका सुबह नौ बजे से लेकर शाम के साढ़े छह बजे तक रहेगा। ऑन एन एवरेज आपका यही टाइमिंग रहेगा, लेकिन आपका जो पीक टाइम होता है जैसे कि अप्रैल मार्च का टाइम या फिर ईयर एंडिंग का टाइम, या फिर अगर आपका काम ज्यादा रहेगा या फिर आपका वर्क का ज्यादा प्रेशर रहेगा तो आपको एक्सटेंड भी करना पड़ सकता है, आपका सात साढ़े सात आठ भी बज सकता है। तो अब बात करते हैं कि इनका फील्ड वर्क होता है या नहीं, या फिर इनका फील्ड विजिट होता है या नहीं। तो इनका फील्ड वर्क भी होता है, फील्ड विजिट भी रहता है, क्लाइंट्स को बनाने के लिए या फिर क्लाइंट से बात करने के लिए, उनकी क्वेरीज को सॉल्व करने के लिए आपको उनके लोकेशन पे जाना पड़ता है, फील्ड विजिट करना पड़ता है। तो इसमें ऐसा नहीं है कि आप जो हायर होते हैं तो आपको पूरा ब्रांच में ही रहना पड़ता है।
बैंक का जो टाइमिंग होता है कस्टमर्स के लिए वो आपका सुबह साढ़े नौ बजे से खुलता है या फिर साढ़े तीन बजे तक या चार बजे तक ओपन रहता है, लेकिन उसके बाद भी आपका बैकएंड में काम होता रहता है। तो ऐसा नहीं है कि आपको सुबह नौ बजे से लेकर आपको चार बजे तक ब्रांच में रहना पड़ेगा, उसके बाद चार बजे से साढ़े छह बजे तक आपको फील्ड में रहना पड़ेगा, ऐसा नहीं होता है। आपका जो वर्किंग टाइम होता है, जो आपका वर्किंग आवर्स होता है, वो आपका आठ नौ घंटे का रहता है। तो ये आठ नौ घंटा पूरा आपका बैंक के लिए होता है। तो बैंक या फिर बैंक का मैनेजर आपको कैसे भी यूटिलाइज कर सकता है। तो अगर आपके क्लाइंट्स आपको बुलाते हैं तो ऐसा नहीं है कि बैंक बंद होगा उसके बाद ही उनको जरूरत पड़ेगी, चार बजे के बाद ही वो आपको बुलाएंगे, ऐसा नहीं होता है। अगर आपको बारह बजे बुलाते हैं या फिर दस बजे बुलाते हैं, साढ़े दस में बुलाते हैं, फिर भी आपको उनको हेल्प करने के लिए जाना पड़ता है। तो ऐसा कोई फिक्स टाइमिंग नहीं होता है, जैसा आपका रिक्वायरमेंट होगा, जैसा आपका नीड होगी, उसके अकॉर्डिंग आप काम करोगे। ओके, तो अब बात करते हैं इसकी सैलरी की, इनका सैलरी का क्या पैकेज रहता है। तो इनका जो स्टार्टिंग सैलरी का पैकेज होता है वो आपका तीन लाख से स्टार्ट होता है और ये आपका छह लाख या फिर सात लाख पर एनम तक भी जाता है। और ये आपका सीटीसी रहेगा, इसमें आपका डिडक्शन भी होगा। आपका इन हैंड सैलरी कितना आएगा उसके लिए आप मेरा इन हैंड सैलरी वाला वीडियो एक बार चेकआउट कर सकते हैं। और ये जो आपका सैलरी होता है वो आपका डिपेंड करता है लोकेशन टू लोकेशन। अगर आप रूरल एरिया में हो तो आपका सैलरी डिफरेंट रहेगा, आप अर्बन एरिया में हो तो आपका सैलरी डिफरेंट रहेगा, और आपका एक्सपीरियंस, आपका इंटरव्यू, इन सब के ऊपर भी आपका सैलरी डिपेंड करता है। टारगेट प्रेशर की अगर बात करें तो इसमें आपका सेल्स का टारगेट रहता है, तो सेल्स अगर पूरा नहीं होता तो आपको प्रेशर भी दिया जाता है। तो इसमें हाई सेल्स टारगेट रहता है एंड आपका हाई सेल्स प्रेशर भी रहता है। एंड सेल्स में आपको कासा सेल्स करना, आपको कासा मेंटेन करना, एफडी लोन वगैरह करवाना, ये सारे आपके जॉब रोल्स रहेंगे ही। एंड आपको कस्टमर को क्रॉस सेलिंग भी आपको करती रहनी पड़ेगी। एंड कैरियर प्रोग्रेशन की अगर बात करें तो RETAIL BANKING GROUP में RELATIONSHIP MANAGER का एक अच्छा करियर प्रोग्रेशन रहता है। इसके बाद जब आप प्रमोट हो गए तो उसमें आप असिस्टेंट मैनेजर या फिर आप डेप्यूटी मैनेजर भी आप बन सकते हो। तो RETAIL BANKING GROUP में एक RELATIONSHIP MANAGER ये सारे काम को करता है। इसके अलावा RELATIONSHIP MANAGER आपका बिजनेस बैंकिंग ग्रुप में भी होता है, आपका होलसेल बैंकिंग ग्रुप में भी होता है, पर्सनल बैंकिंग ग्रुप में भी होता है। तो आपका ऑफर लेटर में आपको मेंशन रहेगा कि आपका किस बिजनेस ग्रुप में आपको हायर किया गया है, तो आप उसको चेकआउट कर लीजिए। और आपको किसी भी पोस्ट के लिए आपको हायर किया गया है तो मुझे नीचे कमेंट्स में बताइए, तो मैं आपका जॉब रोल को और अच्छे से आपको बता पाऊंगा। तो अगर आपको इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है तो मैं आपको अप्लाई करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके अप्लाई कर सकते हो। अभी इसकी हायरिंग पैन इंडिया चल रही है, अक्रॉस इंडिया आपकी हायरिंग चल रही है। तो अगर आप इस वीडियो को बाद में देखते हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसके करियर के वेबसाइट पर जाकर सर्च करना, आपको सारी वैकेंसी आपको दिख जाएगी। वीडियो अगर पसंद आए तो इसको लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे वीडियोस के लिए। और आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो कुछ बैंकिंग के टिप्स एंड अपडेट्स के लिए। आप मेरे चैनल पे जाइए, बहुत सारे वीडियोस आपको मिलेंगे, सारे वीडियोस आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। Thank you so much for watching till the end. I wish you all the very best. Till then take care, bye bye, जय हिंद।